कि उतर प्रदेश की रानीती में कई बड़े उलट फेर के आसान नजर आ रहे हैं और पलवी पटेल और अनुप्रिया पटेल का एक होना कई न कई इसको भी एक हवा मिल गई है जब से अनुप्रिया पटेल लगतार भारते जंता पार्टी के किलाब हमला वर होती हुई नजर प्रतियाश्यों को लेकर मन्थन करते वी नजर आ रही है तो वहीं भारते जंता पार्टी के प्रतियाश्यों का एलान करने से पहले ही भारते जंता पार्टी के साथ जुड़े सहयोगी दलों ने ही बगावत कर दी है भारते जंता पार्टी को घेरने का काम कर दिया है सियं अनुप्रिया पटेल जो लोग सभाद चुनाम में तीन सीटों की मांग करती वी नजर आई लेकिन भारती जंता पार्टी ने 2019 और 2014 की तरह ही दो सीटों पर उन्हें स्यम्टा दिया और दो सीटों पर चुनाम लड़ने के बाद मिर्जापूर सीट ही अनुप्रिया पटेल के खाते में गई जिससे वो खुद ही सांसत बनती वी नजर आई लेकिन सांसत बनने के बाद आप ये देखिए कि वही अनुप् अनुप् ये जतीड़ दिया जाता है जो नौक्रियों में के लोग के लिए लेकिन देखा जाय तो विनती ओंना नहीं आ रही है सीटों पर पहले किया जाता उसके बाद इन सीटों को लेकर उन्हें समय दिया जाता है उसके बाद अन्रिजर्व्ड बता दी जाती है और ऐसे में जो नौक्णियों का सपना देख रहे थी या महनत करके आते हैं उनका सपना कहीं ना कहीं तूट जाता है और यह मुद्दा जब अनुप्रिया पटेन ने पटेल की भी एक बड़ी मांग केंदर सरकार के सामने है केंदर सरकार से पहले राज्य सरकार के सामने बड़ी मांग रखती है मांग है अपने पिता स्वरगी सोनेलाल पटेल को इंसाफ दिलाने की वह इंसाफ के लिए जब सोनेलाल पटेल को लेकर कहा गया कि 17 अक्टूब और साती साथ अपना दल का मेरावादी रास्ट्य अध्यक्ष और अपनी माँ खिश्ना पटेल की जान की सुरक्षा को लेकर जैट प्लस सेक्यॉरिटी की मां रज्य सरकार से करती भी नजर आ रही है ऐसे में क्या दो बहने एक होती भी नजर आएंगी क्या पलवी पटेल अनुपर्या पटेल के समुद्दे में साथ अएंगी क्या ये दोनों अप समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ती भी नजर आ सकती है क्योंकि बारती जंटा पार्टी के खिलाफ तो लगतार मिलकर खल्ला बोला जा रहा है इन तमाब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मिर्साथ मिर्सायोगी माजूद है सिराज इस राजा आपको बहुत बहुत स्वागत है सिराज क्या लगता है एक तरफ आरक्षन का मुद्दा तो एक तरफ सीबी आई जाच की माँ तोनों मुद्दे गंभीर हैं और दोनों ही मुद्दों को लेकर बहने रजजस सरकार को यानि किस्यम योगी अदितनाद को घेरती हूँ इन नजर आ रहे हैं क्या कहना है जी बिलकुल लोगसभा चुनाओं के बाद से भारते जन्ता पार्टी की मुश्किले लगतार बढ़ती नजर आ रही है खास तोर पर देखे तो बीसी आरक्षन को लेकर के कि अनुपरिया पटेल ने सीधे तर पर योगी अदितनाद पर हमला बोला था और उनोंने इस बात की मांग कि थी कि ओबीसी आरक्षन को फिर से लागु किया जाए और जाहिए सी बात है उनने कही ने कहीं कहा था पुलेकि पतेल सीदे तूर पर अपने पिता की जो है जो मौत हो थी उनको लेकर के कई नेकर करने माता क्रिश्णा पतेल के लिए सिक्योर्टी की मांग कर रही है तो मुझे लगता है यह मामले जो है काफी जाता गंभीर नजर आ और जाइसी बात है कि उत्तर प्रदेश की रानीती में कई बड़े उलट फेर के आसार नज़र आ रहे हैं और पालवी पटेल और अनुप्रिया पटेल का एक होना कहीं नहीं इसको भी एक हवा मिल गई है जब से अनुप्रिया पटेल लगतार भारते जंतापार्टी के खिला प्रवेश में अरक्षण की व्यवस्ता देने की चिंता भी मोदी जी की सरकार ने की और जब मैंने उनके समक्ष लीज के परिक्षा में ओवी पी आरक्षण नहीं लागू होने का विशेय उठाया मोदी जी ने इस पर भी त्वरित करवाई की पिर सवाल है इतना सब कुछ करने के बाद भी कही कुछ बाकी रहे गया और वो बाद भी अपना दलने दिरंतर कही होगत सारे जो समस्या इस सवाल हमने उठाये वो हल हुए लेकिन एक सवाल जो हमने उठाया वो हल नहीं हुआ किसी कारणवश हल नहीं हो पाया और वो सवाल 59,000 शिक्षक भरती का था जिसको अब उठाते रहे बारबार उठाते रहे और अपना दल के अलावा किसीने नहीं उठाया लेकिन यह तारा बना कि अब भ्रम क्यों फैला इस जूप में इस अपने कि आरक्षर खताम हो जाएगा संविदान खताम हो जाएगा आखिर जोर क्यों पकड़ा लेकिन यह उतार चड़ाओ चलते रहेंगे हमें अपना काम करते रहना गंचे द्वर्गों के हिटों के लिए आवाज उठाने से हमें कोई नहीं रोख सब्सक्राइब इस तरीके से आपने वीडियो देखा इस वीडियो के अधार पर यही कहा जा रहा है कि अनुप्रिया पटेल ने हला बोल दिया है अब ऐसे में देखना काफी एहम हो जाता है कि आफिरकार क्या फैसला निकल कर सामने आएगा कैसी हम योगी आदितनात उनकी मांगों को पू से अधिकर करें कि नगें कि अरक्षान की वेवसथा देने की यह चिंता भी मोदी जी की सरकार में की आँ अ कि आँ मैंने उनके समख्ष कि लीज की परिक्षा में ओभी टी आरक्षन नहीं लागू होने का वीशे उठाया मोदी जी ने इस पर भी त्वरित करवाई इतना सब कुछ करने के बाद भी कही कुछ बाकी रहे गया और वो बाद भी अपना दलने निरंतर कही